नया दिन है, नया सवेरा और एक नई जिंदगी। क्या आपके बिजनेस में आपको मुनाफा होगा? क्या आप जिस पार्टनर को महीनों से ढूंढ रहे हैं आज आपको मिलेंगे? या आपका यूट्यूब चैनल पूरी दुनिया देखेगी? आपकी हेल्थ कैसी रहेगी? आपके आप जिस प्रमोशन का महीनों से इंतजार कर रहे हैं आज वो मिलेगी? अगर आपके पास सवाल है तो हमारे पास उनके जवाब भी हैं। इन सवालों के जवाब ढूंढने के लिए हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन्हें भी पता लगे कि उनका दिन कैसे जाने वाला है। नमस्ते, मैं गगन मिनोचा आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं Astroyogi के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए शुरू करते हैं daily horoscope में राशि चक्र की पहली राशि मेष के साथ।
राशि मेष ओवरव्यू।
आज आप अपने परिवार के साथ समय गुजारेंगे और खूब मजा करेंगे। कुछ ऐसा करें जिससे सभी को खूब मजा आए और आप एक दूसरे के और भी करीब आ सकें। आप उनके साथ कोई मजेदार खेल भी खेल सकते हैं या फिर कोई फिल्म देखने भी जा सकते हैं। इससे आप तरोताजा तो महसूस करेंगे ही, आपके रिश्तों में मजबूती भी आएगी।
राशि मेष रोमांस।
आज आपके किसी खास व्यक्ति के साथ मिलने के संकेत हैं। बाहर निकलकर सामाजिक मेलजोल करें। अपने जज्बातों को ऊंचा बनाए रखें। आपका पार्टनर आसपास हो सकता है। उसके साथ नए रिश्ते की पूरी संभावना है।
राशि मेष करियर।
आज के दिन आपकी आजीविका के क्षेत्र में आपको एक अप्रत्याशित भागीदारी मिल सकती है। ये कोई सर्वोच्च संधि हो ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन कम से कम इस पर सोचा जा सकता है। आपको अपनी बात अपने भागीदार के सामने खुलकर रखनी चाहिए और निर्णय लेने चाहिए।
राशि मेष फाइनेंस।
पैसे की सही योजना बनाने का अच्छा नतीजा मिलने वाला है। कहीं से आश्चर्यजनक रूप से पैसा आएगा जिससे कि आप कोई बड़ा उधार चुकता कर सकेंगे। इससे बहुत बड़ी मानसिक शांति मिलेगी। आप आर्थिक मामलों में सोच समझकर चलने वालों में से एक हैं। आपको पता है कि पैसे ठीक ढंग से कैसे इस्तेमाल किए जा सकते हैं।
राशि मेष हेल्थ।
आपका स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा, परंतु पेट रोग होने की संभावना है। अच्छा खाएं और व्यायाम करें। आप स्वास्थ्य की ज्यादा चिंता न करें, यह तो अस्थायी परेशानी है। आप खान-पान का ध्यान रखें।
राशि वृष ओवरव्यू।
आज आपके दोस्तों को आपकी मदद व सलाह की जरूरत है। आपको उनकी मदद जरूर करनी चाहिए। आखिरकार आपका रिश्ता ही कुछ ऐसा है। खूब सोच समझकर ही किसी को कोई सलाह दें। एक दूसरे के साथ विचारों का आदान प्रदान करें।
राशि वृष रोमांस।
रोमांस की नजर से आज आप अकेला अनुभव कर सकते हैं। अगर आप अकेले हैं तो आपको लगेगा कि मुझे कभी मेरे सपनों का पार्टनर मिल ही नहीं सकता, या फिर आपको लगेगा कि उसके पास मेरे लिए समय ही नहीं है। आशान्वित रहें, क्योंकि इस चिंता से आपको जल्दी ही मुक्ति मिलेगी।
राशि वृष करियर।
खतरे मोल लेने की आपकी क्षमता के कारण आपको व्यावसायिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी। हो सकता है आपको बाहर जाने का मौका भी मिले। इस बदलाव से आप व्यावसायिक सफलता के मार्ग पर चल पड़ेंगे। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम करने की अपनी क्षमता का विकास करना होगा।
23 फरवरी 2015 राशि वृष फाइनेंस।
अगर साझेदारी में कोई काम शुरू करते हैं तो आज इसमें किसी तरह का फायदा नहीं दिख रहा है, इसलिए अभी तो इस ख्याल को हर हाल में मन से निकाल दें। इसका यह भी कारण हो सकता है कि जिसके साथ आप साझेदारी करने जा रहे हैं वह व्यावसायिक तौर पर आपके बराबर का नहीं हो और बाद में आपको इसका खामियाजा भुगतना पड़े।
राशि वृष हेल्थ।
आज आप सकारात्मक सोच के साथ रहेंगे और सारी नकारात्मक सोच गायब हो जाएगी। लोग आपकी सुंदरता की तारीफ करेंगे। असल में ये आपकी अंदरूनी खूबसूरती और आत्मविश्वास है जो झलक रहा है।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज आपको महत्वपूर्ण निर्णय लेते समय सावधानी बरतनी होगी। आज लिए गए निर्णय का असर आपके भविष्य पर पड़ेगा, इसलिए कोई भी कदम उठाने से पहले अच्छी तरह सोच लें। जरूरत पड़े तो अपने परिजनों की मदद भी ले सकते हैं। वैसे आप खुद ही सही निर्णय ले पाने में सक्षम हैं।
राशि मिथुन रोमांस।
साथी के प्रति आपकी भावनाएं विकसित हो चुकी हैं। आप प्रेम से भरे हुए हैं। केवल साथी से मिलकर उपयुक्त माहौल में अपने दिल की बात बताने की आवश्यकता है।
राशि मिथुन करियर।
विक्रय के क्षेत्र में काम करने वाले लोगों को अपने लक्ष्य पूरे करने में कठिनाई हो सकती है और संभव है कि आज अधिकारियों की डांट भी खानी पड़े। आपको दिन के प्रत्येक क्षण में पूरी तरह से तैयार रहना होगा।
राशि मिथुन फाइनेंस।
आज आपको ऐसी संपत्ति हाथ लगेगी जिसकी आपने कभी कल्पना भी ना की होगी, या ये भी हो सकता है कि आप जुआ खेलें और जीत जाएं। आज आप देखेंगे कि जितने रुपए आप घर से लेकर चले थे उससे अधिक अब आपकी जेब में हो सकते हैं।
राशि मिथुन हेल्थ।
शारीरिक सेहत की तरफ बढ़ाए गए कदम में आज आप सफल रहेंगे। आपकी ये योजना आपको बेहतर परिणाम की ओर ले जा रही है। रोज योग करें, इससे आपके शरीर में ऊर्जा का स्तर बढ़ेगा, साथ ही शरीर में रक्त का संचार भी होगा। योग करने से पाचन क्रिया और श्वास प्रक्रिया भी अच्छा काम करते हैं।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज आप मानसिक शांति पाना चाहेंगे। शांति आपके भीतर ही है, उसे बाहर ढूंढने की बजाय अपने अंदर खोजें। इसकी शुरुआत आप योग से कर सकते हैं। इसके परिणाम से आपको बहुत खुशी होगी।
राशि कर्क रोमांस।
नए पार्टनर की कई दिनों से चली आ रही असफल खोज आज सकारात्मक दिशा दिखलाएगी। आँखें खुली रखें और पुराने स्रोतों से पता लगाएँ जिन्हें आपने निराश होकर छोड़ दिया था। आप अपने प्रयास की सफलता पर हैरान होंगे।
राशि कर्क करियर।
आज आप किसी नजदीकी व्यक्ति के साथ साझेदारी कर सकते हैं। ऐसा सोचना तो ठीक है, लेकिन अभी आपको इसके लिए हाँ नहीं करनी चाहिए। अभी शुभ समय आने का इंतजार करें।
राशि कर्क फाइनेंस।
अपनी वित्तीय स्थिति को मजबूत बनाने के लिए आपको सही तरीके से योजना बनानी होगी। ये आपके लिए सही होगा कि नवीन योजनाओं की ओर ध्यान देने के स्थान पर पुरानी योजनाओं को ही सही समय से पूरा किया जाए। इस तरीके से इन योजनाओं पर काम करते हुए आपकी स्थिति सुदृढ़ ही होगी व नौकरी अथवा व्यापार प्रारंभ करने की दृष्टि से ये फायदेमंद होगा।
राशि कर्क हेल्थ।
आज आपको सेहत के प्रति सावधान रहने की आवश्यकता है। आज आप अपनी खाने की आदतों को सुधार सकते हैं। कोशिश करें कि चिकने खाने से दूर रहें। आज आप संतुलित खाना खाने की आदत को सुधार लेंगे तो आज आप दिन की समाप्ति तक खुद को ज्यादा ऊर्जावान महसूस करेंगे।
राशि सिंह ओवरव्यू।
अगर आप कोई कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं तो आपकी जीत निश्चित है। किसी अनुभवी वकील की सलाह लें। चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि उच्चाधिकारी आपके पक्ष में रहेंगे। आपको धैर्य रखने की जरूरत है।
राशि सिंह रोमांस।
रोमांस की नजर से आपका दिन अच्छा है। आज आपको अपने पार्टनर के प्यार से बहुत खुशी मिलेगी। दिन के अंत में आपको लगेगा कि क्या यह दिन सामान्य है।
राशि सिंह करियर।
आज आपके करियर में सकारात्मक सुधार आएगा, वो भी सिर्फ इसलिए कि आप अपनी व्यस्त दिनचर्या में से समय निकालकर ये सोच रहे हैं कि आगे कैसे बढ़ा जाए। इस बात पर ध्यान दें कि अपने सपनों को पूरा करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। अगर आप डेयरी या केमिकल के क्षेत्र में आगे बढ़ने की कोशिश करें तो आपको अवश्य ही सफलता मिलेगी।
राशि सिंह फाइनेंस।
आपने कभी दूसरों के लिए भलाई का काम किया है? आज आपको लगेगा कि आपको उसका फल मिल रहा है। दान देने से आपको टैक्स की छूट तो मिली ही है। दूसरों के लिए आपने कल किया, आज दूसरे आपके लिए खड़े मिलेंगे। आज आपको एहसास होगा कि दूसरों के लिए अच्छा करोगे तो दूसरे भी आपके लिए अच्छा करेंगे। इस तरह के विचार सकारात्मक बनाते हैं।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आप खुद को और परिवार वालों को सुरक्षित खाना खिलाकर छोटी-छोटी बीमारियों को होने से रोकें। कोशिश करें कि भीड़ वाली जगहों से आप दूर रहें। आप छोटी-छोटी बीमारी जैसे कि कफ या कोल्ड को थोड़ी सी अक्ल लगाकर रोक सकते हैं।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज अपने घर की सुरक्षा का ध्यान रखें क्योंकि कीमती सामान के खोने का डर है, लेकिन अगर आप सावधान रहें तो नुकसान से बच सकते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप डर के रहें।
आज आपको अपने घर की सुरक्षा को लेकर थोड़ा सावधान रहना चाहिए।
राशि कन्या रोमांस।
आज आपको उस सच्चाई से अवगत होने का अवसर मिलेगा जिसे एक साथी में ढूँढने का प्रयास कर रहे थे। आपकी गलत लोगों में वो खूबियाँ ढूँढने की आदत है जिन्हें आप चाहते हैं। अपने प्रति वफादार होएँ और लंबे समय तक रहने वाली खुशियों के बारे में विचार करें। ऐसे व्यक्ति को चुनें जो सही मायने में आपकी इज्जत करे और आने वाले समय में खूब खुशियाँ दे।
राशि कन्या करियर।
आज आपको व्यावसायिक सफलता मिलेगी जो आपको गर्व और उत्साह से भर देगी। ये उन्नति पाकर आपको ये एहसास होगा कि आपने सही समय पर सही कदम उठाए और जब बात आपके काम की आती है तो आप किसी से भी नहीं घबराते।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज का दिन आपकी वित्तीय योजनाओं को सही गति देने वाला है। अपनी नियमित आय के साथ ही आपको आज बोनस या अतिरिक्त आय के साधन की प्राप्ति की सूचना मिलेगी। इन प्राप्तियों का आनंद लीजिए, क्योंकि ये आपकी कड़ी मेहनत का ही प्रतिफल है।
राशि कन्या हेल्थ।
दवाओं पर खर्चा करने से आज आपकी आर्थिक स्थिति बिगड़ी नजर आएगी। ये खर्चे आप पर नहीं होंगे। हो सकता है घर में किसी के बीमार पड़ने पर आपको खर्चे करने पड़ जाएँ। ये खर्चे हमेशा के लिए नहीं बने रहेंगे, इसलिए अपने परिवार वालों के लिए आपको खर्चा करना पड़ रहा है। ये बिगड़ी हुई आर्थिक स्थिति कुछ ही दिन रहेगी।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप जरा अपनी बहस करने की आदत को काबू में रखें। आज आप शायद थोड़ा उत्तेजित हो जाएँ व बहस में पड़ जाएँ। शांत रहें और बस अपने काम करने में लगे रहें। अगर आप अपने इस उद्देश्य को पूरा कर लेंगे तो आपको अच्छा तो लगेगा ही, साथ ही आपको मानसिक शांति भी मिलेगी।
राशि तुला रोमांस।
आज आप ऐसे दोस्त से मिल सकते हैं जिसके लिए आप लंबे समय से खोज में थे। आपका परिचय इसके साथ चूँकि थोड़े समय का है, इसलिए तुरंत निर्णय ना लें। फिर भी इससे परिचय बढ़ाने के लिए कुछ समय बिताएँ। आप पाएँगे कि ये व्यक्ति आपके लिए उपयुक्त पार्टनर साबित हो सकता है।
राशि तुला करियर।
यदि आप पिछले कुछ दिनों से बेरोजगारी की स्थिति में हैं, तब आज का दिन कुछ शुभ फल लेकर आ सकता है। विश्वास बनाए रखें, किसी भी अवसर को हाथ से न जाने दें। आज के दिन अनापेक्षित स्रोतों से आपको अवसरों की प्राप्ति की संभावना है।
राशि तुला फाइनेंस।
आज आप दूसरों की सहायता के लिए कुछ खर्च करेंगे। आज कुछ धर्म कर्म के काम कीजिए। अपनी आर्थिक और सामाजिक हैसियत को थोड़ा इस्तेमाल कीजिए। इससे कुछ औरों का भी भला कीजिए। आपको लगेगा कि आपको बाद में इसका फायदा भी मिलेगा। इससे एक खास तरह की संतुष्टि तो मिलेगी ही, कुछ ऐसे संपर्क भी बनेंगे जिसके चलते भविष्य में आपको फायदे भी होंगे।
राशि तुला हेल्थ।
आज आप डॉक्टर या आहार विशेषज्ञ से सेहत या वजन से संबंधित सलाह लेंगे। ध्यान रहे, जो भी तरीका आप अपनाएं, सही तरह से अपनाएं, क्योंकि आप ये लंबे समय के लिए ले रहे हैं। याद रहे, स्वास्थ्य ही सब कुछ है, इसलिए जो भी खर्च आप कर रहे हैं, ये सोच कर करें कि ये भविष्य में आपके काम आएगा। योग भी शुरू करें, इससे आपकी सेहत में सुधार आएगा।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। ये समय आपके और आपके परिवार वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप लोग एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। घर वालों का प्यार ही इस समय आपको भावनात्मक रूप से खुश रखेगा और आप भी इस बात का ध्यान रखें कि आप भी अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने का प्रयास करें।
राशि वृश्चिक रोमांस।
अगर आपका हाल ही में तलाक हुआ है और आप अकेला महसूस कर रहे हैं तो नया रिश्ता बनाने से पहले दो बार अवश्य सोचें। आज की हालत भले ही आप बिल्कुल पसंद ना कर रहे हों, पर इसके लिए थोड़ा समय और सोचना आपके लिए बेहतर होगा। आपको कुछ और समय बाद दूसरा पार्टनर मिल सकता है।
राशि वृश्चिक करियर।
विद्यार्थियों के लिए आज का दिन अपने सभी आवेदन जमा करने का है। आपको और ज्यादा इंतजार नहीं करना चाहिए और अंतिम तिथि का तो बिल्कुल भी नहीं। आज का दिन आवेदन के लिए श्रेष्ठ है और इसका लाभ उठाएं।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज संभव है कि आपके द्वारा खरीदी गई भौतिक वस्तुओं को नुकसान पहुंचे, इसलिए बेहतर है कि उनकी खरीद को टालें। आज अपनी वस्तुओं के साथ अतिरिक्त ध्यानपूर्वक पेश आएं, जिससे संभावित हानि को टाला जा सके। कुछ विद्युत से संबंधित वस्तुओं को भी नुकसान होने की आशंका है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आंख में कोई भी परेशानी होने पर तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। ज्यादा देर तक टीवी या कंप्यूटर के सामने बैठने से आंखों पर दबाव पड़ता है। अपनी आंखों को आराम दें। अपना ध्यान ज्यादा से ज्यादा गाजर और उन फलों में लगाएं जिनमें विटामिन डी की मात्रा अधिक पाई जाती है। ध्यान रहे, छोटे शब्दों में छपी हुई किताब ना पढ़ें और थोड़ी सी परेशानी होने पर डॉक्टर के पास जाएं।
राशि धनु ओवरव्यू।
अपने कौशल व हिम्मत से आप अपने रास्ते में आने वाली सभी परेशानियों को हल कर लेंगे। आपकी इन खूबियों का जादुई असर होगा, वह सारी परेशानियां खुद ही खत्म हो जाएंगी। अपना उत्साह बनाए रखें, क्योंकि इसी से आपकी सारी परेशानियां खत्म हो सकेंगी।
राशि धनु रोमांस।
आज हालात कुछ ऐसे होंगे कि आप अपने प्यार को भरपूर रूप से नहीं पा सकेंगे। उन हालात पर काबू पाने के लिए अपने अहम को एक तरफ करके जिंदगी का भरपूर आनंद अनुभव करें। आप अपने चाहने वाले के साथ मस्ती का अनुभव करेंगे।
राशि धनु करियर।
अपनी योजना को पूरा करने के लिए आपको अपने अधीनस्थ कर्मचारियों की सलाह पर भी ध्यान देना चाहिए। आपकी सफलता से सभी को लाभ मिल सकेगा। आपकी खुद को एक तरफ रखकर दूसरों के विचार से काम करने की क्षमता के कारण ही आपकी पूरी टीम को लाभ मिल सकेगा।
राशि धनु फाइनेंस।
आप अपनी समझदारी से अपने प्रोजेक्ट की योजना अच्छी तरह से बना लेंगे। कोई निवेश करने से पहले आप जोखिम को ठीक से जांच परख लें, क्योंकि इसका फायदा बाद में जाकर दिखेगा। इसमें आपकी समझदारी और हिम्मत काम आएगी। आज इन सब मामलों में अपने दिल की सुने।
राशि धनु हेल्थ।
आज सर्दी से बचकर रहें, कोई परेशानी हो सकती है। आपके गले में भी परेशानी हो सकती है। आप खुद को ढक कर रखें और कुछ ठंडा पेय पदार्थ न लें। आज आपकी परेशानियां छोटी होंगी, परंतु ध्यान अवश्य दें। अगर आप वजन से परेशान हैं, तब आप कुछ व्यायाम करें और खान पान सुधारें। आप समझें कि एक सही तरीके से ही आप इस परेशानी को दूर कर सकते हैं। यह आपका जीवन सुधार देगा। आप स्वस्थ रहेंगे।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज आपके आसपास के लोग आपको गलत समझ सकते हैं, इसलिए अपने विचारों को स्पष्टता से अभिव्यक्त करें। जो भी बोलें, सोच समझकर ही बोलें, क्योंकि अगर आपके शब्दों को गलत समझ लिया गया तो परेशानी हो सकती है। गलतफहमी को दूर करें और अपने रिश्तों को मजबूत बनाएं।
राशि मकर रोमांस।
हाल में हुए कुछ लड़ाई झगड़े व गलतफहमी के कारण आप आज बोझिल महसूस करेंगे, किंतु ये समय जल्दी ही समाप्त होने वाला है। संबंधों में अधिक अपेक्षा के कारण कड़वाहट आ जाती है, किंतु सच्चा प्यार करने वाले साथी, मित्र व संबंधी सदा साथ रहते हैं।
राशि मकर करियर।
आज के दिन यदि आप बेरोजगार हैं, तब नवीन नौकरी के प्रस्ताव अवश्य मिलेंगे, परंतु वे उसी कार्यक्षेत्र में हों ये जरूरी नहीं है। आपको साक्षात्कार के लिए बुलावा भी आएगा, परंतु ये वो काम नहीं होगा जो आप करना चाहते हैं। आपको अपने विकल्पों को खुला रखना चाहिए।
राशि मकर फाइनेंस।
आज आपके खर्चों में बढ़ोतरी व बचत में कमी होगी। घरेलू खर्चों में वृद्धि के कारण आपकी आर्थिक स्थिति बिगड़ सकती है। हो सकता है कि दवाइयों पर भी कुछ ज्यादा ही खर्च करना पड़े। परेशान ना हो, ये सब हमेशा ऐसा नहीं रहेगा। ये सब तो कुछ समय के लिए ही है।
राशि मकर हेल्थ।
जहां तक संभव हो ज्यादा काम न करें, यह आपका स्वास्थ्य बिगाड़ सकता है। इसलिए आप खुद को आराम दें ताकि शरीर स्वस्थ रहे। आप अपने दायित्वों की पूर्ति के साथ स्वास्थ्य का भी पूरा ध्यान रखें।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप अपनी जिंदगी के कई क्षेत्रों को लेकर परेशान रहेंगे। आपको लगेगा कि आपने अपने लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए थे उनको प्राप्त करना इतना आसान नहीं है। आपकी दोस्ती में भी तनाव आ सकता है। आज आपका हंसमुख स्वभाव भी कुछ फीका सा ही रहेगा।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप प्यार को महसूस करेंगे। आपके अंदर शक्ति व उत्तेजना का संचार होगा। मन साथी के बारे में सोचकर डोलेगा। अपनी भावनाओं को कुछ नियंत्रित करें, किंतु जीवन के प्रति जो उत्साह प्रेम लाया है, उसका आनंद भी उठाएँ।
राशि कुंभ करियर।
एमबीए करने वाले विद्यार्थी आज पाएँगे कि समस्त विश्व अवसरों के साथ उनके समक्ष खड़ा है। आपको अनेकानेक कार्य प्रस्ताव मिलेंगे और वे भी आकर्षक वेतन के साथ। आपको ये देखना है कि आप सही नौकरी चुनें, न कि उच्च वेतन का काम। इस प्रकार का समझदारी भरा निवेश आपके भविष्य में आपकी मदद करेगा।
राशि कुंभ फाइनेंस।
आज यात्रा में और अपने किसी प्रिय व्यक्ति को कोई तोहफा देने में पैसे खर्च करने पड़ सकते हैं। ये सब खर्चे कई बार न चाहते हुए भी हो रहे हैं और आपको इसकी चिंता भी हो रही है। जितना खर्च उठा सकें, उतना ही खर्च करें। ऐसा तोहफा दें जिससे आपको और पाने वाले दोनों को खुशी हो। वैसे ये वक्त ऐसा है कि आप अपने खर्चीले होने पर इतरा सकते हैं।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आप सेहत को लेकर थोड़ा परेशान हो सकते हैं, मगर चिंता ना करें, ये थोड़े समय की बात है। आपके लिए बेहतर होगा कि आप आलसपन से बचें। ध्यान रखें कि आज आप टहलने ज़रूर जाएँ, इससे आपकी सेहत में सुधार आएगा। अगर आप इसे अपने रोज़मर्रा के जीवन में शामिल कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। कोशिश करें कि आप जिम जाएँ, क्योंकि व्यायाम आपके लिए बहुत ज़रूरी बन गया है।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आप खुद को समाज सेवा की ओर आकर्षित पाएँगे। आज के दिन आप जरूरतमंद लोगों की सहायता के लिए हर तरह से प्रयास करेंगे, फिर चाहे वो पैसों से संबंधित हो या फिर समय से। दिन के अंत में आप सोच भी नहीं सकते कि आपको कितनी खुशी होगी।
राशि मीन रोमांस।
आज आप अपने साथी को बाहर घूमने जाने के लिए मना ही लेंगे। आपको चाहिए कि आप किसी ऐतिहासिक स्थान पर जाकर पुरानी यादों को फिर से ताजा करें। जहाँ पर भी आप जाएँगे, वास्तव में वहाँ आप तरोताजा हो जाएँगे। आपके रिश्ते में भावनात्मक एवं रोमांस से गर्माहट का अनुभव होगा।
राशि मीन करियर।
आज आपको कार्यक्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम कर लेने के कारण आप बहुत आगे बढ़ सकेंगे। आप में वो काबिलियत है जो आपके अधिकारी आपसे चाहते हैं। समय के साथ आपके करियर में उतनी वृद्धि ज़रूर होगी जितना कि आप सोचते हैं।
राशि मीन फाइनेंस।
आज आपको अचानक भौतिक वस्तुओं के प्रति मोह जागृत होगा। आपको जीवन में सर्वश्रेष्ठ वस्तुएँ चाहिए और आप जानते ही हैं कि इस राह पर चलने का कोई छोटा मार्ग नहीं है। अपने जीवन को वित्तीय रूप से संतुष्टि की राह पर ले जाइए और सुकून की तलाश कीजिए। महत्वपूर्ण ये है कि आप अपने लक्ष्यों को कितनी जल्दी पूरा करते हैं।
Rashi mean health.
आप सिर दर्द से परेशान रह सकते हैं, इसलिए आराम से कार्य करें। छोटी परेशानियाँ आपको परेशान नहीं कर सकती, क्योंकि यह आप पर ही है कि आप कैसे खुद पर काबू रखें। तनाव कम करने के लिए योग करें। अगर सिर दर्द बना रहे तो डॉक्टर से सलाह लें।
इसी के साथ हम अलविदा लेते हैं। तो आप अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा और हाँ, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपकी राशि कौन सी है। मैं भी देखूं ज़रा मेरी राशि किसके साथ मिलती है। धन्यवाद।
Astroyogi, India's number one live astrology app.